प्रभु आप लोगों के साथ हो।
और आपके साथ भी।
संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार।
प्रभु की जय।
उस दिन तुम मुझसे कुछ प्रश्न नहीं करोगे। मैं तुम लोगों से यह कहता हूँ, तुम पिता से जो कुछ मांगोगे वह तुम्हें मेरे नाम पर वही प्रदान करेगा। अब तक तुमने मेरा नाम लेकर कुछ भी नहीं मांगा। मांगो और तुम्हें मिल जाएगा, जिससे तुम्हारा आनंद परिपूर्ण हो। मैंने तुम लोगों से यह सब दृष्टांतों में कहा है। वह समय आ रहा है जब मैं फिर तुम लोगों से दृष्टांतों में कुछ नहीं कहूँगा, बल्कि तुम्हें स्पष्ट शब्दों में पिता के विषय में बताऊंगा। तुम उस दिन मेरा नाम लेकर प्रार्थना करोगे। मैं नहीं कहता कि तुम्हारे लिए पिता से प्रार्थना करूंगा। पिता तो स्वयं तुम्हें प्यार करता है, क्योंकि तुम मुझे प्यार करते और विश्वास करते हो कि मैं ईश्वर के यहाँ से आया हूँ। मैं पिता के यहाँ से संसार में आया हूँ। अब मैं संसार को छोड़कर पिता के पास जा रहा हूँ।
यह प्रभु का सुसमाचार है।
ख्रीस्त की जय।
ख्रिस्त में मेरे प्यारे माता-पिता, भाइयों बहनों एवं नन्हे मुन्ने बच्चों, दिल्ली के A I I M S hospital में एक व्यक्ति ने पाँच महीनों तक डॉक्टर होने का साजिश या ढोंगी रची। पुलिस का कहना है कि यह दवाई के बारे में उनका ज्ञान आश्चर्यजनक है। तब सुवैस खान ने ट्वीट में लिखा, वो तो कुछ भी नहीं है, एक चाय बेचने वाला जो देश का प्रधानमंत्री होने का ढोंग या साजिश रचती है, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? प्यारे दोस्तों, यह तो एक जोक था, लेकिन इसी प्रकार आज के पहले पाठ में हम एक आश्चर्यचकित कर देने वाला व्यक्ति अपोलोस के बारे में सुनते हैं, जो यहूदी से आए हुए थे। यह व्यक्ति बहुत ही शक्तिशाली वक्ता और धर्म ग्रंथ का पंडित था। वह उत्साह के साथ बोलता और ईसा के विषय में सही-सही बातें सिखाता था। वह सभागृहों में निसंकोच बोलने लगा। यह देखकर प्रिसिला और अक्विला उसे अपने साथ ले गए, जिससे उन्हें और अधिक विस्तार रूप के साथ उसे ईश्वर का मार्ग समझा सके या दर्शन शास्त्र का ज्ञान उन्हें दे सके। प्रिय भाइयों बहनों, आज हमारे समाज में अपोलोस के समान कैथोलिक विश्वासी चाहिए जो निधड़क बेहिचक ईसा मसीह का प्रचार कर सके। भले ही आप पुरोहित या धर्म बहने ना बन सके हो, लेकिन हमारा कैथोलिक कलीसिया हर विश्वासी को सुसमाचार सुनाने का अधिकार दिया है।
सच पूछे तो हम में से कितने लोग हमारे ईसा मसीह पर 10 मिनट का प्रवचन निसंकोच सुना सकता है? हम अपने आप से पूछें कि यदि मुझे कोई गैर ईसाई पूछ दे हमारे विश्वास एवं धर्म के बारे में, तो क्या मैं उनके साथ प्रतिवाद या बचाव कर सकता हूँ? यदि हम में यह सब खामियां महसूस होती हैं तो हम अपने आप को देखें, अपने परिवारों में झांकें और आज से पारिवारिक प्रार्थना शुरू कर दें, जहां हम रोज दिन ईश्वर के वचन को सुनते हैं और अपने ही शब्दों में जो भी हमें समझ में आए हम उसका व्याख्या एवं अर्थ अपने परिवार के साथ आदान प्रदान करते हैं। वैसे तो कई सारे लोग हैं जो सचमुच में ईसा मसीह का प्रचार निधड़क कर रहे हैं। मैं उनका आदर एवं सम्मान करता हूँ, लेकिन हर ख्रिस्तियों को अपोलोस बनने की आवश्यकता है। आज के सुसमाचार में प्रभु कहते हैं, तुम पिता से जो कुछ मांगोगे वह तुम्हें मेरे नाम पर वही प्रदान करेगा। इतना मनमोहक शब्द है आज के सुसमाचार में। अब तक तुमने मेरा नाम लेकर कुछ भी नहीं मांगा है, मांगो और तुम्हें मिल जाएगा। शायद हमारे जीवन में यही खामियां है, हमने मांगा ही नहीं है। हमने तो केवल भगवान से शर्तें एवं आज्ञा दी है। प्रभु हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, लेकिन हमारा चाहत को कभी नहीं। ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आज के वचन को जब तक हम गौर से ना पढ़ें और उस पर मनन चिंतन ना करें तो हमें समझ में नहीं आएगी। आपको क्या लगता है जब प्रभु कहते हैं मैं सब कुछ दृष्टांतों में कहा और अब दृष्टांतों में कुछ नहीं कहूँगा, आप मेरा नाम लेकर प्रार्थना करोगे, पिता तो स्वयं तुम्हें प्यार करता है क्योंकि तुम मुझे प्यार करते और विश्वास करते हो। मैं तो ईश्वर के यहाँ से आया और वापस पिता के पास जा रहा हूँ। इन सब का मतलब यह है कि ईसा के पुनरुत्थान या पुत्र का महिमा से पिता के बारे में हमें पता चलता है। दूसरा मकसद यह हो सकता है, ईसा का पुनरुत्थान से हमारा और पिता परमेश्वर का संबंध यीशु मसीह के द्वारा होती है कि हम पिता परमेश्वर हम विश्वासियों को खुद प्यार करते हैं, क्योंकि अब वे एक हो गए हैं। जॉन के अध्याय दस पर संख्याएं तीस में हम पढ़ते हैं, मैं और पिता एक हैं। जॉन दस अड़तीस में हम पढ़ते हैं, पिता मुझमें है और मैं पिता में हूँ। आइए आज हम प्रभु से विश्वास मांगे। यदि हमारा विश्वास दृढ़ है तो हमारी आवश्यकता खुद पूरी हो जाएगी। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।